जब 2020 शुरू आता तब जेब बेजोस इस दुनिया के सबसे अमीर इंसान थे और उस वक्त उनकी नेटवर्ट थी 113 बिलियन डोलर और उसी टाइम इलोन मस्क की नेटवर्ट थी 27 बिलियन डोलर जुगाई 2020 में वारन ब्रफट को पीछे कर ईलोन मस्क के दुनिया के सबसे अमीर इंसान बने । और नमबर 2020 में बिल्गर्ट को पीछे कर दुनिया के दूसरे सबसे अमीर इंसान बने। और फाइनली 7 जनवरी 2021 को तीन सालों से लगाता नमबर मन रहे जे बेजोस को पीछे कर आज दुनिया के सबसे अमीर इंसान बन चुके हैं 2020 में मुश्किल से उनका नाम टोप 50 में आता था और आज नमबर वन का ताज उनके सर पर है पिछले 12 महिनों में इलोन मस्क ने जीतने आर्ण किये उतनी तो बिलगेर्स की इंटार नेट वर्त भी नहीं है हम शुरू से शुरुआत करते हैं 12 साल की उम्र में हम या तो काटून देखते थे या फिर वीडियो गेम्स खेलते थे और वहीं दूसरी और 12 साल की उम्र में ही इलोन मस्क ने एक वीडियो गेम बना डाला और उसी गेम को 500 डोलर में एक वीडियो गेम कंपनी को बेज भी दिया बच्वन में इनके माता पिता को और बाकी लोगों को ये लगता था कि इलोन मस्क को कम सुनाई देता है लेकिन सच तो ये था कि ये किसी की सुनते ही नहीं थे क्योंकि इनका फोकस ही इतना तगड़ा था कि जब इक चीज़ पर फोकस करते थे तो बाकी सारी जगाओं से इनका ध्यान हट जाता था जहां एक नोर्मल इनसान हफते के 40 से 50 घंटे काम करता है वहीं दूसरी ओर इलोन मस्क हफते के 100 घंटे काम करते है और ये अपने काम से कभी भी होलिडे नहीं लेते है ये किस्मत का नहीं बलकी पागलपन का खेले और ये पागलपन नहीं बलकी महापागलपन है और इसी महापागल ने वो करके दिखाया जो करने की सोच भी नहीं सकता इन्होंने प्रब्लम्स के सोलुशन निकालने के लिए कई सारी कमपनीस खड़ी करती इन्होंने देखा कि सिर्फ चेक्स क्लियर करवाने के लिए बेंक के बार कई लंबी-लंबी कतारे खड़ी होती है तो उन्होंने सोचा कि क्योंने उनलाइन पेमेंट सिस्टेम बनाये जाए और इसके लिए उन्होंने X.com की शुरुवात की लेकिन नई उन्होंने इस पेसे को अपनी नई कमपनीज में लगाया और उन्होंने एको नई कमपनी की शुरुवात की जिसका नाम था SpaceX उस टाइम रशिया रोकेट की टेकनलोजी में बहुत ही अच्छा था और इसलिए इलोन मस्क का रशिया गये रोकेट खरीदने के लिए लेकिन वहाँ पर इनका बहुत ज़्यादा मजाग बना और वहाँ साने के बाद में इन्होंने सब कुछ खोदी शिकना शुरू कर दिया बुक्स पढ़ पढ़कर जब इन्होंने अपना फिला रोकेट लॉंच किया तो वो फेल हो गया लेकिन वो यहाँ नहीं रुके उन्होंने दूसरा रोकेट लॉंच किया जो इस पेस में तो चला गया लेकिन और बीट में नहीं जा पाया लेकिन यह नहीं रुके और finally इन्होंने अपना चोथा रोकेट लौज़ किया और इनका चोथा रोकेट चल पड़ा और इन्होंने finally इस कमपनी में भी success मिली और इसके बाद में इन्होंने एक और प्रबलम के solution के लिए एक और नई company खोल दी उन्होंने देखा कि कोई लोगों को जवी में से निकाल कर उसे जलाय जा रहा है जिसे बहुत ज़ादा पॉलिशन हो रहा है और इसी के सोलिशन के लिए सोलर सेटी का जन्म हुआ इलोन मस्क ने अपने कजिन को कहा कि तुम ये कमपणी खोलो और मैं इस इंवेस्टमес करने के लिए तैयार हूँ इसमें भी उन्हें बहुत सक्सेस मिली और इसके बाद में इलोन मस्क ने बोरिंग कंपने की शुरुवात की जो की टाफिक को कम करने के लिए कई सारे देशों में टर्नल बना रही है ये आइडिया भी इलोन मस्क को तब आया जब वे टाफिक में फस गये थे और अपने काम के लिए लेट हो गये थे अगर कोई नॉर्मल बनता होता तो उसर्फ शिकायत करता कि सारी गलती गवर्मेंट किये और सिर्फ यही नहीं बल्कि इलोन मस्क आने वाले सालों में 42,000 सेटेलाइट्स इस्पेस में लॉंच करने वाले हैं ताकि हर इंसान बिना किसी बफरिंग के इंटरनेट का मज़ा उठा सके वीडियो कर पसंद आया हो तो सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट कर बताएं कि आने वाले वीडियो आपकी स्टोफिक पर चाहते हैं मैं आपसे मिलता हूं अगले वीडियो में तब तक लिए गुडबाई दोस्तों चैही हिन चैही भारत